तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने Samsung के मोबाइल को Diagnostic Test कर पाएंगे, या बोल सकते हैं कैसे आप Samsung के मोबाइल में Diagnostic Test कर पाएंगे। उससे होगा क्या दोस्तों, उससे आपको पता चल जाएगा कि आपके मोबाइल में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो एक एक चीज़ बताने वाला हूँ दोस्तों, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ Diagnostic Test कैसे कर पाएंगे अपने Samsung के मोबाइल में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको प्ले स्टोर या अपने गैलेक्सी स्टोर में जाना है, वहाँ पर आपको एक ऐप को सर्च कर लेना है। ये वैसे तो अधिकतर Samsung के मोबाइल में डाउनलोड होती है, अगर होगी आपके पास होगी तो आप उसको अपडेट कर लीजिए, अपडेट नहीं होगी तो भी ये वर्क नहीं करेगा, तो आपको उसको अपडेट या फिर इंस्टॉल कर लेना है। तो आपको यहाँ पर लिखना है Samsung मेम्बर ऐप, आप यहाँ पर लिखेंगे मेम्बर्स तो वो ऐप आपको मिल जाएगी। Samsung की आपको दिख रहा होगा ये ऐप मिल जाएगी, इसको अपडेट कर लेना है या फिर आपके पास इंस्टॉल नहीं हो तो आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ पर जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये ऑन हो चुका है। यहाँ पर आपको करना क्या है, ये देख रहे हैं ऊपर आपको स्लाइड्स दिख रही होंगी, तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको फोर्थ नंबर की स्लाइड में आपको दिख रहा होगा सैम्बर मेम, Samsung मेंबर डायग्नोस्टिक। आपको यहाँ पर स्टार्ट now पे क्लिक कर लेना है। स्टार्ट now पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा, पहले तो ब्लैंक ही रहेगा और ये आपको यहाँ पर ऐसा ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले दिया गया है बैटरी से रिलेटेड। जैसे यहाँ पर आप यहाँ पर क्या रहेगा, जितनी भी आपकी चीज़ें दी हैं ये सब एक एक करके यहाँ पर पूरा टेस्ट करेगा। उसके बाद आपका मोबाइल को बता देगा कोई दिक्कत तो नहीं है। आप देख रहे होंगे जैसे यहाँ पर आ गया बैटरी स्टेटस पे, जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक करा तो आपको ये बता देगा कि आपके मोबाइल की बैटरी स्टेटस नॉर्मल है, बैटरी पावर अभी 79 है, लाइफ गुड है और कैपेसिटी 4000 की है। अगर आपको दोबारा चेक करना हो तो आप यहाँ रिट्राई करेंगे तो ये दोबारा भी यहाँ पर चेक कर लेगा। तो सबसे पहले आपको एक चीज़ यहाँ पर चेक करना है। उसके बाद एनएफसी है, तो एनएफसी आप इसको ऑन कर देंगे तो बाय डिफॉल्ट अगर आपके पास एनएफसी वहाँ पर आसपास कोई इनेबल होगा या आप उसको यूज़ करते होंगे तो ये यूज़ ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा। आप देख रहे हैं जैसे नॉर्मल वर्किंग कर रहा है, ऐसे हो जाएगा। यहाँ अगर आपके मोबाइल में सिम कार्ड डली होगी तो सिम कार्ड को भी ट्रैक कर लेगा कि कोई दिक्कत तो नहीं है, सिम कार्ड भी चल रही है। अगर नहीं डली होगी तो वो वर्क नहीं करेगा। उसके बाद अगर एसडी कार्ड मेरे मोबाइल में नहीं है तो ये एसडी कार्ड पर एरर दे देगा। अगर आपके पास एसडी कार्ड होगा तो ये आपका बता देगा नॉर्मल, मेरे पास मोबाइल में एसडी कार्ड नहीं है तो यहाँ पर इसलिए एक्शन रिक्वायर्ड दिखा रहा है, आपको दिख रहा होगा एसडी कार्ड is required, मतलब अभी इसमें है नहीं इसलिए चेक नहीं कर पा रहा है। और बाहर आएंगे तो आपको यहाँ पर रेड कलर का आपको अटेंशन वाला मिल जाएगा क्योंकि ये सही डिटेक्ट नहीं हुआ है। उसके बाद आपको पावर एंड रीस्टार्ट का बताएगा, पावर एंड रीस्टार्ट का स्टेटस ये भी नॉर्मली है कि बार बार पावर स्टार्ट हो जाता है तो ये भी बेस्ट है। ऑटोमेटिक जो जो सही होता जाएगा वहाँ पर आपको टाइट टिक मिलते जाएंगे, जो बेकार होता जाएगा वहाँ पर आपको अटेंशन मिल जाएगी। तो ये दोस्तों ऑफिशियली सॉफ्टवेयर, अगर आपके मोबाइल में कोई लेट पेंडिंग है सॉफ्टवेयर, आपने अभी तक लेटेस्ट अपडेट नहीं करा तो आपको यहाँ पर अपडेट करने के लिए बता देगा। अगर आपका मोबाइल फुली अपडेटेड है सॉफ्टवेयर तो आपको यहाँ पर कुछ भी एरर नहीं देगा, नॉर्मली आपको बता देगा officially software is working normally. यहाँ पर कोई सॉफ्टवेयर से रिलेटेड एरर होंगे तो आपको यहाँ दिखा देगा। उसके बाद मोबाइल नेटवर्क, जैसा कि मैं सिम यूज़ कर रहा हूँ तो मोबाइल नेटवर्क में यहाँ पर डिटेक्ट कर लेगा। अगर आप भी यहाँ पर आप पर नेटवर्क की प्रॉब्लम होगी तो आपको यहाँ पर ईजिली खुद ही दिखा देगा, आपको कोई करने की जरूरत नहीं है। आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पर करा तो नेटवर्क फोर जी है वहाँ पर प्रेफर्ड दिख रहा है, तो फोर जी नेट यहाँ पर चल रहा है। अब सेंसर से रिलेटेड आ गया, अब सारे सेंसर यहाँ पर चेक करे जाएंगे कि सेंसर में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। एक एक सेंसर को बाय डिफ़ॉल्ट तो वो अपने हिसाब से चेक कर लेगा और कुछ एक्शन को करने के लिए बोलेगा तो वहाँ पर आपको कुछ एक्शन करना रहेगा। तो इसको करने देख रहे हैं आप, ये सारे सेंसर उसने चेक कर लिए ऑटोमेटिकली, सब सेंसर यहाँ पर ओके आप देख रहे होंगे। एक एक सेंसर का नाम आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, एक्सीलरोमीटर, जीरो से लाइट सेंसर, मैग्नेटिक सेंसर, सभी यहाँ पर वर्किंग सही चल रहे हैं। उसके बाद प्रॉब्लम सिक्स ये भी सेंसर है आपको यहाँ, तो इसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर ऐसे हाथ रखे यूँ करेंगे आपके एक बार नॉर्मल हो जाएगा और आप देख रहे होंगे यहाँ पर चालू हो जाएगा। सिंपल ही आपको यहाँ जैसे रिट्राई दोबारा मैंने करा, यूँ हाथ रखे यूँ करेंगे तो आपको यहाँ पर ये भी प्रोमेक्सी सेंसर भी यहाँ पर डिटेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आ गया टच स्क्रीन। टच स्क्रीन पे आएगा तो आपको इतने सारे बॉक्स मिल जाएंगे। सारे बॉक्स को आपको करना क्या रहेगा, यहाँ पर एक एक करके ऐसे करके या फिर यूँ करके आपको उनको पूरे बॉक्स पे यहाँ पर कलर फिल करना होगा, या बोल सकते हैं सब बॉक्स को आपको टच करना होगा। जब भी अगर एक, एक बॉक्स भी बीच में से रह गया तो ये स्क्रीन वहाँ पर आपको एरर दिखा देगा। तो आपको एक एक बॉक्स को यहाँ पर फिल कर लेना है फटाफट। ये फटाफट आपके इसको पूरी तरह से चेक कर लेगा। अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो आपको ये वहाँ पर बता देगा। तो मैं इसको फटाफट यहाँ पर कर लेता हूँ फिल। अगर एक आध भी कहीं मिस हो गया तो वो वर्क नहीं करेगा। आप देख रहे हैं टच स्क्रीन नॉर्मल वर्किंग पे आ गया है। उसके बाद बैक करेंगे, यहाँ पर आपको बटन्स मिलेंगे तो यहाँ आपको सारे बटन्स बोलेगा। पहले वॉल्यूम अप की बोला है, वॉल्यूम डाउन की बोला है और प्रेस द साइड बटन. सारे बटन आपको जो जो बोलता जाएगा वहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है, तो ये ऑटोमेटिक वहाँ पर वर्क करते जाएंगे। स्पीकर आएगा, ये स्पीकर चालू हो जाएगा। ये कॉल पे स्पीकर चालू हो चुका है। Do you listen sound? Yes. तो मैं ये वाला साउंड काट दूंगा, पर ये वीडियो मेरे पास साउंड आ गया है क्योंकि आपको पता होगा कॉपीराइट के चक्कर में ये वाला साउंड मैं काट दूंगा। अगर आपको नहीं आ रहा है तो आप समझ लीजिए कि आपके मोबाइल में साउंड पे प्रॉब्लम है। अब ये वाइब्रेट पे आ गया है। अब मैं यहाँ क्लिक करूँगा तो वाइब्रेट होगा। एक वाइब्रेट को आपको काउंट कर लेना है कितनी बार हो गया है, तो ये वाइब्रेट आपको बता देगा कि वाइब्रेट भी सही चल रहा है। कैमरा, अब कैमरे में आप देखेंगे ये फ़ोटोज़ क्लिक करेगा, फ्रंट बैक दोनों ही चलेंगे। सबसे पहले बैक आ गया है तो मैंने यहाँ पर बैक में क्लिक कर लिया है, क्लिक हो गई फ़ोटो, यस वर्किंग। अब ऐसे ही फ्रंट आ जाएगा, मैंने फ्रंट पे क्लिक कर लिया, फ्रंट भी वर्किंग पे है। तो ये सब यहाँ पर आपको एक एक स्टेप कर लेना है। यहाँ माइक पे आएंगे, जो आप बोलेंगे यहाँ पर वो रिकॉर्ड हो जाएगा। Hello what's up, my name is Sunny.
तो दोस्तों जो मैंने बोला था यहाँ पर मैं प्ले करूँगा तो वो वहाँ पर प्ले हो जाएगा। तो ये आपका साउंड नहीं आएगा क्योंकि मैंने वॉल्यूम वहाँ पर कम कर दिया था, तो आपको साउंड थोड़ा कम आएगा वहाँ पर।
सकते हैं यहाँ पर टॉर्च दिया हुआ है, टॉर्च पे क्लिक करेंगे तो टॉर्च को यस और नो पे भी क्लिक करना है। तो आपको एक एक चीज़ वहाँ पर मिस नहीं करनी है। मैं फटाफट यहाँ पर मिस कर दिया मैंने इसको, बट आपको एक भी चीज़ को मिस नहीं करना है, फटाफट यहाँ पर सारी चीज़ों को कर लेना है। थोड़ी वीडियो लेंथी हो सकती है क्योंकि आप समझ रहे हैं, क्योंकि इसमें एक एक स्टेप बता रहा हूँ, अगर मैं स्किप कर दूंगा तो शायद हो सके आपको प्रॉब्लम हो। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर कर लेना है। केबल चार्जिंग, आपको मोबाइल को चार्ज पे लगाने के लिए आपको अपना कोई प्लग इन कर लेना है एक बार, तो ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा। जैसे मैंने यहाँ पर चार्जर लगा दिया तो उसने खुद ही बता दिया वर्किंग।
यूएसबी कनेक्शन, अभी यूएसबी कनेक्शन मैं नहीं लगाऊंगा तो वहाँ पर बताएगा वायर हेडफोन, मैं हेडफोन लगा देता हूँ, आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर हेडफोन को क्लिक करके यहाँ पर हेडफोन लगा देना है तो ये यहाँ पर चालू हो जाएगा। आप देखेंगे यहाँ पर ये चालू हो गया और हेडफोन में साउंड आ जाएगा। अगर हेडफोन में साउंड नहीं आ रहा तो समझ लीजिए कि आपका हेडफोन जैक वहाँ पर ख़राब है। तो ये आपको एक एक चीज़ यहाँ पर बता देगा। उसके बाद फिंगरप्रिंट सेंसर पे आएंगे, यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर लगाने को बोलेगा। फिंगरप्रिंट वर्क नहीं कर रहा हो तो फिंगरप्रिंट में दिक्कत आ जाएगी। फेस रिकग्नाइजेशन, अब आपको मुझे ये फेस, फेस को कंसल्ट करेगा तो ये भी सही है, मैंने फेस दिखा दिया तो वो भी सही है। लोकेशन एक्यूरेसी, ये यहाँ पर एक एक चीज़ चेक कर लेगा, जिससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है आपको। फटाफट खुद ही चेक करता जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ब्लूटूथ मैंने यहाँ पर ऑन कर लिया तो ब्लूटूथ को चेक कर लेगा यहाँ पर फटाफट, यहाँ पर ब्लूटूथ को चेक कर लेगा। वाईफाई तो मेरा ऑलरेडी ऑन ही है तो वो भी वहाँ पर फटाफट चेक कर लेगा। ऑल पूरा चेक होने के बाद आपका मोबाइल यहाँ पर फुली चेक हो चुका है। मेरे दो एक्शन रह गए हैं, एक एसडी कार्ड का जो कि मैंने नहीं करा, तो आपको यहाँ पर बता भी देगा टू टेस्ट लेफ्ट। तो आप ऐसे करके अपने मोबाइल को एक एक करके चेक कर सकते हैं दोस्तों। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ like ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए, अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरी ऐसी वीडियोज़ की अपडेट मैं Samsung के ऊपर वीडियो बनाता रहता हूँ तो सबसे पहले आपको अपडेट मिले। और हो सके तो मेरे को इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you.